प्रॉब्लिम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यॉर फेट मेश राशी, धन लाब के बहुत अच्छे योग आपके लिए फिलहाल बन रहे हैं मानसिक चिन्ताएं आपकी समाप्त होंगी जीवन में बड़े परिवर्तन का योग भी इस समय बनता है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ पना हुआ है व्रिशबराशी अपने स्वास्त का ध्यान बनाए रखें पारिवारिक जीवन में शान्ती रखें इस समय आपके तमाम महत्वपूर्ण काम रुख सकते हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60 प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मिथुन राशी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं नौकरी की स्थितियों में आपके सुधार होगा जीवन साथी के सहयोग से इस समय आपको लाब होगा भगवान गनेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा अच्छा होगा शुभरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी किसी बड़ी समस्या को इस समय आप हल कर लेंगे मुश्किलें दूर होंगी नौकरी में बदलाव और राहत के संकेत मिल रहे हैं आपके स्वास्थ में इस समय सुधार होता दिखाई दे रहा है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा सिंगराशी करियर के मामले में लाब होता दिख रहा है धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं पारिवारिक चिंताएं आपकी समाप्त होंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 75 पृतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी बेवज़ा का तनाव परिशान कर सकता है धन के खर्चे आपके बढ़े रहेंगे संतान की चिंता इस समय आपकी हो सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा फिरोजी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 60 पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तर आपके सुधार होने की संभावना इस समय दिखाई दे रही है धन के मामले आपके धीरे धीरे बेहतर होंगे जल्दबाजी में इस समय काम करने से बचिएगा भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिश्यक राशी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे है करियर में आपको बड़ी सफलता मिल सकती है आपके काम में चली आ रही रुकावट इस समय दूर होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे करियर में नई शुरुवात होगी धन लाब के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 पृतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी स्वास्थ का थोड़ा सा ध्यान इस समय आपको बनाए रखना चाहिए स्वास्थ बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है परिवार में विवादों से बचना होगा और महत्वपूर्ड निर्डए इस समय आप ताल दीजिएगा हरे फल का अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा कुम्भराशी काम का दबाव बना रहेगा धन प्राप्ती के योग बन रहे हैं पृतियोगिता के मामलों में आपको सफलता मिलेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा समुद्री हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीनदाशी करियर की तमाम समस्याएं दूर होंगी परिवार का सहयोग आपके साथ बना रहेगा आर्थिक पक्ष आपका अच्छा रहेगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा बैंगनी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशक बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है अस्टो तक आपकर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए अस्टो तक आप और चिटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से